आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे GTL Infrastructure के बारे में। 5G का क्या इंपैक्ट होगा इस कंपनी पर, क्या आपको इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए? आइए विश्लेषण करते हैं, कुछ फंडामेंटल व्यू और कुछ टेक्निकल व्यू से आपको बात करेंगे। सबसे पहले अगर बात करें सेल्स की, सेल्स बढ़ी है इस क्वार्टर में, जो कि एक पॉजिटिव साइन है, और लॉसेस जो हैं वो भी कम हुए हैं, तो ये एक अच्छा इंडिकेशन है। देखिए पिछले क्वार्टर इसी साल में एक हजार एक सौ बीस करोड़ का नुकसान था, इस बार महज 682 करोड़ का नुकसान है, जिसमें से ज्यादातर इनका इंटरेस्ट की वजह से नुकसान हो रहा है, तो इंटरेस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। अब देखिए GTL Infrastructure का ट्रेडिंग सर्कल के अकॉर्डिंगली यहां पर खबर चल रही है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक मुकेश अंबानी जी का इसमें बहुत अच्छा इंटरेस्ट चल रहा है। ये इसमें कुछ स्टेक हिस्सेदारी लेना चाहते हैं अपनी, ताकि जियो में कुछ डील मिल सके इनको 5G के चलते हुए। आगे आने वाले समय में 5G की सब कंपनियों को जरूरत होगी और जियो को भी 5G के बहुत ज्यादा towers की फिजिकल जरूरत पड़ेगी। तो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर और यूजर के बीच में, उसमें यहां पर रिलायंस इंडस्ट्रीज एक बड़ी डील की ताक में बैठा है और उसके लिए हो सकता है इनको कुछ निवेश भी करना पड़े GTL Infrastructure में, और इसके चलते हुए स्टॉक में तेजी का खबर चल रही थी और इसी वजह से स्टॉक काफी तेजी से ऊपर चला based on the trading circle information. अब यहां पर रिजल्ट एक्सपेक्टेशन थी कि लॉस और भी कम होगा, पर इतना ज्यादा कम नहीं हुआ, तो इसलिए आज एक नीजर्क रिएक्शन मार्केट ने देखा है, जो एकदम सुबह खुलते के साथ ही नेगेटिव रिटर्न दिखाए थे मार्केट में। तो ये प्राइमरी कारण है। अब देखिए आपको ये बात समझनी है, आगे आने वाला समय उन कंपनी को बिलोंग करता है जो फ्यूचर में काम करेंगे अपने डिजिटल रेजोल्यूशन की तरफ, रिवोल्यूशन की तरफ से। तो ये रेजोल्यूशन में एजिलिटी आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कितनी जल्दी अपने सिस्टम को और एनवायरनमेंट को अपग्रेड कर सकते हैं, और ये जीटीएल ने बहुत महज आसानी से करके दिखाया है। जब 5G की टेस्टिंग चल रही है तो जीटीएल उसमें सबसे आगे बढ़ चढ़कर हेल्प कर रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर के रेफरेंस में, और आपको इनोवेशन करना होगा, बगैर इनोवेशन के आपका काम नहीं चलेगा। अगर GTL Infrastructure की बात करें तो मार्केट कैप की दृष्टि से 1000 करोड़ की कंपनी है, 1300 करोड़ की कंपनी है। तो जब भी आप एक स्मॉल कैप में निवेश करें या Penny Stock में निवेश करें तो हमारे चैनल का सजेशन 2% से ज्यादा आपको निवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी हमारे चैनल के द्वारा। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट पोर्शन की यहां पर कोविड के चलते हुए एक्चुअली इंपैक्ट GTL Infrastructure पर पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि यहां पर लोग बाग घर से ज्यादा काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनका डाटा का डिमांड बढ़ रहा है। तो ये अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए बहुत अच्छी। यहां पर मैक्रो लेवल कंडीशन इंप्रूव होगी तो ये फर्दर इंप्रूवमेंट जाएगा यहां पर। अब अगर GTL Infrastructure का हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो देखिए यहां पर प्रमोटर की होल्डिंग महज 3% है इसमें, और इसमें एफआईआई की होल्डिंग 2%, डीआई ने इंटरेस्टिंगली यहां पर 60% के आसपास अपनी होल्डिंग रखी हुई है, और साथ ही साथ में अगर पब्लिक का होल्डिंग देखें तो पब्लिक का होल्डिंग करीब करीब 33% के आसपास है इस स्टॉक में यहाँ पर, तो वो अच्छी बात है। आपको ये बात समझनी है, प्रमोटर की होल्डिंग कम है तो इसलिए एक रेड फ्लैग हमारे चैनल की तरफ से। चैनल का फाइव एफ रूल ध्यान रखिए। और साथ ही साथ में अगर इनका ऑपरेशन एक्टिविटी से कैश देखें तो नेट कैश जनरेट किया था इस 2020 में इन्होंने, इस साल भी इनका कैश फ्लो पॉजिटिव होना चाहिए, जो कि एक अच्छा संकेत रहेगा। यहाँ पर पिछले कई टाइम से नेगेटिव कैश फ्लो जनरेट हो रहा था, पर अभी यहाँ पर इनका पॉजिटिव कैश फ्लो है। अगर हम इनके ऑपरेशन देखे जाएं तो जैसे बताया 682 करोड़ का नुकसान हुआ है कंपेयर टू 1120 करोड़ के ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में थोड़ा सा नेगेटिव व्यू रहा है। अब देखिए एक स्टडी की गई है ग्लोबल Telecom टावर मार्केट की 2025 में, जिसमें GTL Infra का भी नाम लिया गया है। अब इस स्टडी के अकॉर्डिंगली उन्होंने सारे मेजर रीजनल, रीजनल प्लेयर्स और इंटरनेशनल प्लेयर की, की टारगेट स्टडी की है और इसमें AT&T tower, American tower और भी बहुत बड़ी-बड़ी कंपनी फोनिक्स टावर, टी मोबाइल और सारे के सारे India की G S, GTL infrastructure सबको किया है। इसमें tower structure and mast structure दोनों का स्टडी किया है और जो एप्लीकेबिलिटी है इनकी इस कंपनी के रेफरेंस में वो देखिए कम्युनिकेशन में, रेडियो में, रडार में, नेविगेशन में, सब जगह इन्होंने इसकी स्टडी की है। तो इन स्टडी के अकॉर्डिंगली बताया गया है कि आगे आने वाले 5 सालों में 2025 तक 5G की जरूरत बढ़ेगी ज्यादा और इनकी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज की डिमांड और भी ज्यादा बढ़ेगी। और ये डिमांड जो है जिसकी वजह से बताया गया है डिमांड की रेट जो होगी 12% CAGR के हिसाब से बढ़ेगी हर रीजन में। अगर आपको डिटेल रिपोर्ट पढ़नी है तो यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। GTL Infrastructure का अगर हम रेवेन्यू देखें तो रेवेन्यू ऑलमोस्ट फ्लैट है पिछले एक साल से, पर यहाँ पर एडवांटेज क्या है कि जो इनका लॉस है वो कम होता जा रहा है, अर्निंग जो है इंप्रूव होती जा रही है यहाँ पर। अगर हम आगे बात करें इसके टारगेट से पहले, अगर देखिए ये ओवरऑल कंपनी अच्छा काम कर रही है, दूर दूर गांव गांव क्षेत्र क्षेत्र में ये टेलीकॉम प्रोवाइड कर रही है, सर्विस प्रोवाइड कर रही है और they have been rewarded by various telecom sector companies. और देखिए अगर आज गांव का कोई बच्चा पढ़ पा रहा है नेट के थ्रू, उसका श्रेय सिर्फ और सिर्फ GTL Infrastructure को जाता है। देखिए जैसा हमने बताया आज नीजक रिएक्शन था, कल ग्या-, एक रुपए पंद्रह पैसे बंद हुआ, आज यहां पर एक रुपए दस पैसे के आसपास गिरा है। हो सकता है भी कुछ और करेक्शन रहे कुछ टाइम के लिए, क्योंकि देखिए पिछह-, 70 पैसे से ये एक रुपया पंद्रह पैसे तक चला गया था कंटिन्यूअसली, और अब हो सकता है थोड़ा करेक्शन आए। करेक्शन कहां तक आ सकता है, आइए चलकर समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो बुलिंजर बैंड का हम अभी बताएंगे, पहले हम यहां पर फिबोनाची 8 से देखते हैं। तो देखिए जो लो बना है और उसके हाई के ऊपर सबसे पहले अगर हम यहां पर देखें तो सबसे पहला सपोर्ट जो लग रहा है इसका 96 पैसे के आसपास लग रहा है। अगर किसी तरह से 96 टूटता है तो अगला सपोर्ट रहेगा 85 पैसे के आसपास। तो ये दो लेवल आप अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा, यहां पर आप इनको चाहें तो एक्यूमुलेट कर सकते हैं इस स्टॉक में। अब अगर कुछ हम स्टडीज देखें तो यहाँ थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन भी लग रहा था। बुलिंजर बैंड को देखें तो बैंड बहुत ज्यादा एक्सपेंड हो गया था। अभी अगर रिट्रेस करेगा तो 90 पैसे के आसपास ये यहां से बुलिंजर बैंड के बेसिस पर एक सपोर्ट मान सकता है यहां पर।
Alligator indicator, one of our favourite indicator जो आपको मूविंग एवरेज के बगैर ही बता देता है। देखिए इसने यहाँ पर बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाया है और अभी ये मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा जिस तरह से इसने पॉजिटिव रुख दिखा रखा है यहाँ पर। तो हमारे हिसाब से आपको ये अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखना चाहिए। साथ ही साथ में अगर हम इसका सुपर ट्रेंड और आरएसआई का कॉम्बिनेशन देखें, ये हमारा स्पेशल रिकमेंडेशन है, आप जब भी दोनों को देखें तो एक साथ में देखिए, आपको बहुत एडवांटेज मिलेगा इंट्राडे में भी और लॉन्ग टर्म की ट्रेडिंग के रेफरेंस में भी। तो देखिए जब भी आरएसआई का लेवल 80 के आसपास पहुंच जाता है तो वहां पर आपको खरीदना नहीं होता है, वहां पर आपको इनफैक्ट बेचना होता है। तो यहां पर थोड़ा सा सावधान रहिए, अभी हो सकता है आरएसआई थोड़ा नीचे की तरफ को आए। देखिए इनकी कंपनी का लॉन्ग टर्म का टारगेट हमारे हिसाब से पांच रुपए के आसपास है, अगर आप इसको दो साल तक के लिए होल्ड कर सकते हैं। Please consult your financial adviser. हमारा रिटर्न 81% ग्रो किया है दो महीने के अंदर, और अगर आप हमारे साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं मंथली सर्विस के लिए। जय हिंद, जय भारत। चार वीडियो प्रस्तुत हैं।